Welcome back to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम twelfth standard new syllabus Maharashtra board subject economics का new syllabus Maharashtra board का chapter number seven national income study करने वाले हैं। National Income के अंदर आज हम स्टडी करने वाले हैं कॉन्सेप्चुअल डिफ़िकल्टीज, थियोरेटिकल डिफ़िकल्टीज आज हम स्टडी करने वाले हैं। और जिसने भी प्रीवियस वीडियोस नहीं देखी हैं, GDP, GNP और ग्रीन GNP, ठीक है, मैंने आपको पहले भी बोला था कि ग्रीन GNP का जो कॉन्सेप्ट है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैंने आपको पढ़ाया भी था। तो आपने अगर वीडियो नहीं देखी है तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप देख सकते हैं। और अगर वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और शेयर करना अपने फ्रेंड्स के साथ, और मुझे फॉलो कर लेना Instagram के ऊपर, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आज हम पढ़ने वाले हैं बेसिकली प्रैक्टिकल और थियोरेटिकल डिफ़िकल्टीज, ठीक है। हम क्या पढ़ने वाले हैं? प्रैक्टिकल और थियोरेटिकल डिफ़िकल्टीज, ठीक है। और ये डिफ़िकल्टीज हैं in the measurement of national income, difficulties in the measurement of national income, उसकी ये पार्ट वन वाली डिफ़िकल्टीज है और ये दोनों सेम ही नेम है, ठीक है। प्रैक्टिकल और थियोरेटिकल बात एक ही है, ठीक है। और बी वाला जो है वो है स्टैटिस्टिकल डिफ़िकल्टीज और प्रैक्टिकल डिफ़िकल्टीज, ये हम नेक्स्ट वीडियो को में कवर करेंगे, ठीक है। ये जो बी वाला है ना वो नेक्स्ट वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे, और आज के इस वीडियो में हम ए वाला प्रैक्टिकल और थियोरेटिकल डिफ़िकल्टीज को डिस्कस करने वाले हैं। तो देखो, आपको पता है ना कि, अ, जैसे घर में एक निक नेम होता है और आपका कॉलेज में या फिर बहुत सारे बच्चों का ऐसा होता है नेम, तो अलग-अलग दो नेम होते हैं एक ही पर्सन के, तो यहाँ पर एक ही, एक ही टाइप की डिफ़िकल्टीज होंगी लेकिन उनके दो अलग-अलग नाम होते हैं। तो इसलिए अगर बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो बिल्कुल भी डरना नहीं है। थियोरेटिकल डिफ़िकल्टीज आएगा तो भी लिखना है और कॉन्सेप्चुअल डिफ़िकल्टीज पूछेंगे तभी भी यही लिखना है। यही जो सेवन पॉइंट्स है मैं बता रही हूँ, तो इनके नाम अलग-अलग हैं लेकिन ये सेम है, ठीक है। थियोरेटिकल डिफ़िकल्टीज और कॉन्सेप्चुअल डिफ़िकल्टीज ये याद रखना है। थियोरेटिकल मतलब कॉन्सेप्चुअल डिफ़िकल्टीज, थियोरेटिकल मतलब कॉन्सेप्चुअल डिफ़िकल्टीज, ठीक है। और ये जो है मोस्ट वांटेड क्वेश्चन है, ये बहुत बार एग्जाम्स में आता है, difficulties in the measurement of national income, मतलब उसमें आपको कभी-कभी थियोरेटिकल डिफ़िकल्टीज भी स्पेसिफिक, स्पेसिफिकली पूछ लेते हैं, मतलब एकदम सेपरेट करके। लेकिन अगर आता है question difficulties in the measurement of national income, तो आपको थियोरेटिकल डिफ़िकल्टीज भी लिखनी पड़ती हैं और प्रैक्टिकल भी लिखनी पड़ती हैं। प्रैक्टिकल डिफ़िकल्टीज जो बी वाला पोर्शन है, ठीक है, तो ये दोनों भी लिखनी पड़ती हैं। और कभी-कभी डायरेक्ट पूछ लेते हैं कि राइट और एक्सप्लेन दी प्रैक्टिकल डिफ़िकल्टीज और एक्सप्लेन दी थियोरेटिकल डिफ़िकल्टीज, तो ऐसे अलग-अलग वे में क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। अलग-अलग बहुत सारे तरीके होते हैं उनके फ्रेम करने के क्वेश्चन। तो ये पूरा जो पार्ट है ना, आ, आ, आज का वीडियो और नेक्स्ट वाला वीडियो, ये अच्छे से देखना और बहुत इजी क्वेश्चन है। अगर ये क्वेश्चन आपको एग्जाम में आता है तो बहुत अच्छे तरीके से लिखना है और ये बहुत ज़्यादा इजी क्वेश्चन है, मतलब आपको अगर फोर मार्क्स के लिए आता है तो फोर आउट ऑफ फोर मिलने ही चाहिए, और अगर ये एट मार्क्स के लिए आ जाता है तब तो एट मार्क्स में मिलना ही चाहिए आपको, इतना अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। एट मार्क के लिए तो पूरा पूछेंगे ये, अ, difficulties in measurement of national income, मतलब आपको थ्योरी वाला भी पार्ट एक्सप्लेन करना पड़ेगा और प्रैक्टिकल भी एक्सप्लेन करना पड़ेगा, ऐसा होगा तो ही ये एट मार्क के लिए है आएगा, और अदरवाइज ये फोर मार्क्स के लिए ही आएगा, ठीक है। कितने मार्क्स के लिए आएगा? ज़्यादा से ज़्यादा अगर प्रैक्टिकल और थियोरेटिकल ये सिर्फ इतना पूछेंगे तो ये फोर मार्क्स के लिए आएगा, ठीक है। तो ये अच्छे से क्वेश्चन तैयार रखना है अपने बोर्ड एग्जाम के लिए। तो फर्स्ट है यहाँ पर देखो मैं एक्सप्लेन करती हूँ ट्रांसफ़र पेमेंट का, ठीक है। ट्रांसफ़र पेमेंट क्या होती है? जो भी पेंशन्स मिलती है, गव-, गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ को पेंशन मिलती है, विडो को पेंशन मिलती है। कुछ स्कीम ऐसी होती है गवर्नमेंट की जिसमें, अ, गवर्नमेंट के जो है विडोज जो होती हैं उनको पेंशन्स देते हैं, एक अमाउंट स्पेसिफिक होता है उन्हें पेंशन के रूप में दिया जाता है। और कुछ ओल्ड एज पेंशन की स्कीम भी होती है जो ओल्ड पीपल्स को पेंशन मिलती है, चाहे वो गवर्नमेंट के एम्प्लॉय हो ना हो, तभी भी आपने देखा होगा कुछ कुछ ओल्ड लेडीज़, ओल्ड वुमेन जो होती हैं, विडो जो होती हैं, उनको विडोज़ को पेंशन्स दी जाती है। स्पेसिफिकली किसको बोल रही हूँ मैं? विडोज़ के बारे में बोल रही हूँ। ये गवर्नमेंट की पेंशन किसको मिलती है? गवर्नमेंट के एम्प्लॉय को मिलती है। और एक जो स्कीम होती है जिसके अंदर विडोज़ को भी मिलती है, अ, वो अलग स्कीम होती है गवर्नमेंट की, तो वो देती हैं। और अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंसेस, बेरोज़गारी, अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंसेस का मतलब होता है जो बेरोज़गारी भत्ता होता है, मतलब जो, अ, अनएम्प्लॉयड पर्सन्स होते हैं उनमें क्या करती हैं गवर्नमेंट, क्या करती है एक सम अमाउंट जो है स्टैंडर्ड अमाउंट दिया जाता है। फॉर एग्जांपल कभी-कभी उन्हें एक महीने का थ्री थाउजेंड दिया जाता है या फिर, अ, अ, सेवन हंड्रेड, कुछ ऐसे अमाउंट उनका ड-, जो होता है स्टैंडर्ड वो सेट करते हैं गवर्नमेंट और उन्हें जो है दिया जाता है अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंसेस, ठीक है। अ, लेकिन ये जो सारी पेमेंट्स हैं इसे हमें इंक्लूड करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, ये सबसे ज़्यादा यहाँ पर मेजर प्रॉब्लम है कि these transfer payment should be included in the national income और not. It's a major problem, ये एक मेजर प्रॉब्लम है क्योंकि on one hand they are a part of individual income, on the other hand they are a part of government expenditure. मतलब एक तरफ से ये क्या है, एक इंडिविजुअल की इनकम है, ठीक है, लेकिन ऑन द अदर हैंड, ठीक है, ये एक तरफ से इंडिविजुअल की इनकम है, लेकिन ऑन द अदर हैंड क्या है, ये है गवर्नमेंट की एक्सपेंडिचर, मतलब गवर्नमेंट का खर्चा है, क्योंकि यहाँ पर देखो एक कोई भी प्रोडक्टिव एक्टिविटी नहीं हो रही है कंट्री के अंदर, ठीक है। तो ये जो ट्रांसफ़र पेमेंट्स हैं इनको इंक्लूड नहीं किया जाना चाहिए National Income के अंदर। Hence these transfer payment are not included in the National Income. तो ये जो ट्रांसफ़र पेमेंट है इसको National Income के अंदर इंक्लूड नहीं किया जाएगा। Illegal income, illegal income like income from gambling, black marketing, theft, smuggling etcetera are not included in National Income. Illegal incomes जैसे कि जो गैम्बलिंग से पैसा आता है, गैम्बलिंग मतलब जो भी लोग सट्टा लगाते हैं या फिर जुआ खेलते हैं, ब्लैक मार्केटिंग करते हैं, स्मगलिंग, स्मगलिंग मतलब जो टॉ-, अ, स्मगलर्स होते हैं वो क्या करते हैं, जो टॉर्टोइस होते हैं ना वो बहुत ज़्यादा कॉस्टली कॉस्टली होते हैं, तो वो क्या करते हैं उसकी स्मगलिंग करते हैं, इंडिया से वो फॉरेन में बेचते हैं। और आपको पता है अभी न्यूज़ में आया था कि टॉर्टोइस की स्मगलिंग हो रही थी और वो जो टॉर्टोइस की कीमत थी वो जो ऑल जितने भी टॉर्टोइस वो जो स्मगल कर रहे थे फॉरेन कंट्री के अंदर, उसकी जो फुल अमाउंट थी वो थी फोर करोड़ रुपीस। तो ये मतलब अप्रॉक्सीमेटली मैं बता रही हूँ कि अप्रॉक्स इतनी इतनी थी, उससे ज़्यादा भी हो सकती है, अप्रॉक्सीमेटली मतलब एकदम करेक्ट नहीं होता है। तो ये Economics में आपको सीखना पड़ेगा, अप्रॉक्सीमेटली इतना इतना अमाउंट होता है, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा कॉस्टली आइटम्स को क्या करते हैं, स्मगलिंग करते हैं, और बहुत सारी ऐसे अलग-अलग चीज़ें होती हैं जो कॉस्टली होती हैं उसे स्मगल करा जाता है। गोल्ड की स्मगलिंग बहुत ज़्यादा, अ, कॉमन है, ठीक है, गोल्ड की भी स्मगलिंग होती है। तो ये सारी चीज़ों की जो स्मगलिंग होती है इससे जो इनकम आती है वो इलीगल इनकम होती है, ब्लैक मनी होता है। ब्लैक मनी क्या होता है, ब्लैक मनी हमने इलेवेंथ स्टैंडर्ड में भी स्टडी करा है। ब्लैक मनी का जो कॉन्सेप्ट है वो हमने इलेवेंथ स्टैंडर्ड में भी स्टडी किया है। ब्लैक मनी मतलब जो जिस भी पैसे के ऊपर हम टैक्स नहीं पे करते हैं वो इलीगल टाइप ऑफ मनी होता है, वो हम एकदम छुपा छुपा कर रखते हैं। लोग ऐसे स्विस बैंक अकाउंट आपको सबको पता होगा कि वो जो black black money Swiss bank account में, क्योंकि वो दिखाई नहीं देता है, ठीक है, मतलब दिखाते नहीं है लोग अपने अकाउंटिंग सेंस में, तो वो ब्लैक मनी हो जाता है क्योंकि उसके ऊपर वो लोग टैक्स पेमेंट नहीं करते हैं। आपको पता है, अ, कोई कोई ऐसे, अ, डीलर्स होते हैं वो क्या करते हैं, वो पैसे ले लेते हैं और उनको रिसिप्ट नहीं देते हैं। और रिसिप्ट क्यों नहीं देते हैं वो, क्योंकि अगर वो रिसिप्ट देंगे तो उन्हें पूरा, अ, बिल पेमेंट बनाना पड़ेगा, बिल बनाएँगे तो उन्हें जीएसटी भी लगाना पड़ेगा, और अगर वो टैक्स नहीं लगाते हैं तो वो क्या हो जाता है, वो उनका ब्लैक मनी में चला जाता है। इसलिए बिल और जो रिसिप्ट्स होती हैं वो हमें लेनी चाहिए, क्योंकि अगर हम वो नहीं लेंगे तो उस पैसे पर टैक्स नहीं होगा और वो ब्लैक मनी के तरीके से भी रखा जा सकता है। इसलिए बिल लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि बिल में क्या होता है, जीएसटी इंक्लूड किया जाता है। तो जब टैक्स देते हैं तो वो मनी हमारा वाइट मनी हो जाता है, ठीक है। और ब्लैक मनी लोग इसलिए यहाँ पर देखो ब्लैक मनी और इलीगल इनकम को यहाँ पर काउंट नहीं किया जाएगा National Income के अंदर। इलीगल इनकम जो आ रही है गैम्बलिंग से आ रही है, ब्लैक मार्केटिंग से आ रही है, स्मगलिंग से आ रही है, उसको National Income के अंदर इंक्लूड नहीं किया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है unpaid services. Unpaid services For the purpose of calculating national income, only paid goods and services are considered. तो जब हम National Income को यहाँ पर कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पे बताया गया है कि जो only paid goods and services, जो पेड गुड्स एंड सर्विसेज है सिर्फ और सिर्फ उसे ही हमें यहाँ पर कंसिडर करना है, ठीक है। और जिस भी गुड्स के ऊपर हम उसे पेमेंट नहीं करते तो हम उसे इंक्लूड नहीं कर पाएंगे National Income के अंदर, क्योंकि इन्होंने क्या बोला है, only paid good and services are considered, only paid goods and services are considered. सिर्फ और सिर्फ पेड गुड्स ही यहाँ पर और सर्विसेज कंसिडर्ड किए जाएंगे National Income के अंदर। लेकिन बताया जा रहा है कि यहाँ पर बहुत सारी अनपेड सर्विसेज होती हैं, अनपेड सर्विसेज होती हैं जो अकाउंट नहीं की जा सकती है। कैलकुलेशन जब हम करेंगे National Income का तो बहुत सारी अनपेड सर्विसेज होती हैं जो हम National Income के अंदर काउंट नहीं कर सकते हैं। For example services of housewife. देखो हाउस वाइफ अपने घर में खाना बनाती है, झाड़ू पोछा बर्तन कपड़े सब करती है, लेकिन उसे, अ, उसके रिटर्न में क्या पैसे मिलते हैं या उसको इनकम मिलती है, ठीक है, उनको पेमेंट या फिर इनकम नहीं दी जाती है। हाउस वाइफ को नॉर्मली यहाँ पर कभी भी कोई भी पेमेंट नहीं करता है, ठीक है। किसी भी तरीके को हाउस वाइफ जो होती है उनको पेमेंट या इनकम नहीं मिलती है। तो ये जो है ये अनपेड सर्विसेज के ग्रुप में आती है, ठीक है। ये किस में आती है, अनपेड सर्विसेज के ग्रुप में आती है। तो ये जो अनपेड सर्विसेज है इसको हम नहीं इंक्लूड करेंगे National Income के अंदर। हमने क्या बोला है यहाँ पर जो सिर्फ पेड गुड्स एंड सर्विसेज है वही कंसिडर की जाएंगी National Income के अंदर और अनपेड सर्विसेज को इंक्लूड नहीं किया जाएगा National Income के अंदर। तो यहाँ पर जो हाउसवाइफ की जो सर्विस है वो अनपेड है, उसे कोई भी किसी भी तरीके की इनकम जनरेट नहीं होती है और वो जो काम करती है उनके उसे इनकम नहीं मिलती है, ठीक है। तो ये जो सर्विसेज है ये अनपेड सर्विसेज के कॉलम में है और ये इंक्लूड नहीं होंगी National Income जब हम काउंट करेंगे। और कुछ सर्विसेज ऐसी होती हैं जो आउट ऑफ लव, अफेक्शन या मर्सी, सिंपैथी, चैरिटी एक्सेट्रा, इसके थ्रू भी सर्विसेज प्रोवाइड की जाती हैं। जैसे चैरिटी में किसी ने किसी को टेक्स्ट बुक दे दी या फिर सिंपैथी के तौर पर, जैसे फॉर एग्जांपल मैंने स्टूडेंट्स को क्या किया, आ, आ, उनको क्या किया मैंने, ट्यूशन्स दी। सिम चैरिटी में लोग क्या करते हैं, ट्यूशन्स पढ़ाते हैं और उनसे बिल्कुल भी मनी नहीं लेते हो, उनको टेक्स्ट बुक भी देते हैं, उनको डाइजेस्ट भी देते हैं, उनको सारी की सारी जो फैसिलिटीज़ है वो प्रोवाइड करते हैं। चैरिटी में लोग बहुत सारा जो है अपने चैरिटी देते हैं और इन जो है चैरिटी करते हैं। तो ये love, affection, mercy, sympathy, charity, इसमें से भी जो सर्विसेज प्रोवाइड की जाती हैं, जैसे मैंने बताया कि वो पढ़ा रहे हैं जाकर लेकिन फ़ीस नहीं ले रहे हैं, ठीक है। जो टीचर्स हैं वो पढ़ाते हैं जाकर लव लव अफेक्शन, चैरिटी और सिंपैथी के तौर पे, ठीक है। तो ये जो सर्विसेज वो प्रोवाइड कर रहे हैं, टीचिंग की सर्विसेज, ठीक है, तो ये इंक्लूड नहीं होगी क्योंकि उनको उसके रिटर्न में कोई भी किसी भी प्रकार की यहाँ पर टाइप ऑफ इनकम जनरेट नहीं हो रही है। वो सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर सिंपैथी या फिर चैरिटी के तौर पर या फिर अ, बहुत ज़्यादा अच्छा चाइल्ड है, वो क्लेवर चिल्ड्रन है तो उसको ज़्यादा ट्यूशन दे रहे हैं या फिर ज़्यादा उसके उसको पढ़ा रहे हैं, तो ये क्या है, वो अनपेड सर्विसेज है क्योंकि उसका पैसा नहीं लिया जा रहा है, ठीक है। वो सिर्फ और सिर्फ इसी की वजह से जो है वो अनपेड सर्विसेज के कॉलम में आ जाएगा। लेकिन अगर नॉर्मली टीचर स्कूल्स में पढ़ाते हैं तो उनको इनकम मिलती है, तो वो इनकी इनकम जो है National Income के अंदर हम काउंट करेंगे। लेकिन यहाँ पर जब मैं आपको बता रही हूँ कि वो एक टीचर सिंपैथी के तौर पे या फिर चैरिटी कर कर या फिर अफेक्शन के तौर पर वो पढ़ा रहा है हंड्रेड स्टूडेंट्स को, तो उसकी जो है वो सर्विस क्या है, अनपेड सर्विस है, ठीक है। एक और एग्जांपल लेते हैं अनपेड सर्विसेज का। एक डॉक्टर है जो प्राइवेट हॉस्पिटल में फ़ीस लेते हैं और आ, क्या करते हैं, यहाँ जो ये प्राइवेट इनका जो हॉस्पिटल है इसकी जो है इनकम ये इंक्लूड होगी National Income के अंदर, ठीक है, National Income के अंदर इंक्लूड होगी। लेकिन ये जो डॉक्टर है ना, इनका आ, आ, एक और आ, ये है क्लिनिक है, ठीक है, इनका एक और क्लिनिक है जहाँ पर ये ना सात बजे से आठ बजे ये एक ही घंटा होता है और इसमें है ना ये टेन पेशेंट्स को देखते हैं सिंपैथी और चैरिटी के तौर पर। तो ये जो है दस पेशेंट से पैसे नहीं लेते और सच में ऐसा होता है। तो ये जो दस पेशेंट जो होते हैं इनसे ये जब पैसे नहीं लेते हैं तो ये इनकी जो सर्विस है ये अनपेड सर्विसेज के कॉलम में आ जाती है। तो ये बहुत ज़्यादा अलग-अलग डिफरेंस के मैं आपको डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्पल बता रही हूँ कि ये जो सात से आठ बजे जब ये पेमेंट नहीं ले रहे हैं ये दस पेशेंट से, तो ये क्या है, ये अनपेड सर्विस के कॉलम में आ जाएगी, ये वाले इनकम इंक्लूड नहीं होगी। लेकिन जब ये प्राइवेट हॉस्पिटल में काम करते हैं तब जो डॉक्टर की इनकम है वो इंक्लूड होगी, लेकिन ये वाली नहीं होगी और ये वाली होगी, ठीक है।
नेक्स्ट है प्रोडक्शन फॉर सेल्फ कंजप्शन। अब यहाँ पर प्रोडक्शन फॉर सेल्फ कंजप्शन मतलब अगर एक फार्मर है, उन, उनके जो फार्म लैंड है उस पर बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन होता है, ठीक है, लेकिन उसमें से क्या करते हैं वो थोड़ा सा जो अमाउंट है ना वो अपने घर के लिए सेल्फ कंजप्शन के लिए रख लेते हैं, सेट असाइड मतलब अलग से रख लेते हैं थोड़ा निकाल कर अपने घर के लिए, और बाकी का जो है वो बेच देते हैं, ठीक है। तो वो जो सेल्फ कंजप्शन का जो पार्ट है वो एंटर नहीं होता है मार्केट के अंदर, तो वो हम National Income के अंदर अकाउंट नहीं करेंगे, National Income के अंदर अकाउंट नहीं करेंगे, अकाउंट नहीं किया जाएगा, accounted not accounted for the National Income. The product kept for self-consumption by the farmers and other allied producer do not enter in the market, hence it is not accounted for in the national income. ठीक है, तो वो इंक्लूड नहीं होगा National Income के अंदर। नेक्स्ट आता है fifth point, income of foreign firm. ठीक है, income of foreign firm. According to IMF, income of foreign firm should be included in the national income of the country where the firm actually undertakes the production work. For example, अगर इंडिया के अंदर एक जर्मनी की कंपनी है, ठीक है, तो जर्मनी की जो एक कंपनी है वो इंडिया के अंदर है, और तो ये जो कंपनी है वो इंडिया के अंदर है और प्रोडक्शन भी इनका इंडिया के अंदर ही होता है। तो आईएमएफ क्या बोल रहा है, वो बोल रहे हैं कि जो, अ, जो फर्म है, फॉरेन फर्म है, फॉरेन फर्म जैसे फॉर एग्जांपल मैंने आपको बताया जर्मनी की कंपनी इंडिया के अंदर है तो फॉरेन फर्म है, तो ये बोल रहे हैं कि जो फॉरेन फर्म जो है इंडिया के अंदर जो काम कर रहे हैं या फिर जो भी कंट्री के अंदर काम कर रहे हैं उसके National Income में इंक्लूड होना चाहिए। जो भी फॉरेन फर्म की इनकम है उसकी जो इनकम है वो national income of the country में इंक्लूड होनी चाहिए जहाँ पर भी वो काम कर रहा है, ठीक है, जहाँ पर भी वो काम कर रहा है। जैसे फॉर एग्जांपल एक और एग्जांपल ले लो, अगर एक इंडिया की कंपनी है और वो बाहर किसी भी, अ, जैसे फॉर एग्जांपल ले लेते हैं यूएस में काम कर रही है, ठीक है, इंडिया की कंपनी यूएस के अंदर काम कर रही है और वहाँ पर ही उसका प्रोडक्शन होता है, तो उसका जो इनकम होगा वो उधर के ही कंट्री के अंदर जो है National Income के अंदर काउंट होना चाहिए। यहाँ पर लिखा है ना, where the firms actually undertakes the production work, तो जहाँ पे उसका, अ, प्रोडक्शन वर्क हो रहा है उसमें ही काउंट होना चाहिए। Income of a foreign firm should be included in the national income of the country, उसमें उसकी National Income, अ, में काउंट होना चाहिए जहाँ पर वो कन-, जो कंट्री के अंदर उसका प्रोडक्शन हो रहा है, ठीक है। नेक्स्ट है valuation of government services. Government provides a number of public services such as law and order, defence, public administration, education, health services etcetera.
The calculation of these services at market prices is difficult as the real value of these services is not known. Therefore, it is difficult to calculate the national income. अभी जो गवर्नमेंट सर्विसेज है, फॉर एग्जांपल ले, ले लेते हैं एजुकेशन को ले लीजिए, तो एजुकेशन की जो गवर्नमेंट सर्विसेज है, ठीक है, तो गवर्नमेंट के जो स्कूल्स होते हैं उनकी जो फीस होती है वो अलग होती है। तो इसलिए यहाँ पर बताया गया है कि ये जो सर्विसेज हैं इसका जो मार्केट प्राइस है वो निकालना डिफ़िकल्ट है, क्योंकि किसी को भी रियल वैल्यू तो पता नहीं होता है, ठीक है, रियल वैल्यू किसी को नहीं पता है। जैसे फॉर एग्जांपल मेरा जो कॉलेज है वो गवर्नमेंट का कॉलेज है, गवर्नमेंट की जितनी सीट्स होती हैं, फॉर एग्जांपल अगर गवर्नमेंट की 150 सीट्स होती हैं, गवर्नमेंट की 200 सीट्स होती है और उसके बाद में प्राइवेट की सीट होती है। तो जो गवर्नमेंट की सीट होती है ना, मतलब जो गवर्नमेंट की सीट होती है, अगर आपका मेरिट आता है और आपको वो सीट मिलती है तो आपको, अ, जो क-, फ़ीस है वो कम होती है, और जो, अ, प्राइवेट कॉलेजेस की स-, जो होती है फ़ीस वो ज़्यादा होती है। लेकिन अगर और ज़्यादा अच्छे कॉलेज में जाएंगे तो और ज़्यादा अच्छी फ़ीस होती है, मतलब ज़्यादा फ़ीस होती है। तो जो रियल प-, वैल्यू है और रियल वैल्यू हमें पता नहीं है हमारे कॉलेज की, या फिर जो हमारा जो एजुकेशन सिस्टम है, ठीक है, एजुकेशन जो सर्विसेज मिलती है गवर्नमेंट से, क्योंकि हम गवर्नमेंट के कॉलेज में हैं, ठीक है, गवर्नमेंट के जो एजुकेशन सर्विसेज की बात कर रही हूँ मैं, तो उनकी जो गवर्नमेंट की जो एजुकेशन सर्विसेज हमें मिल रही है उसका हम कैलकुलेशन, अ, मार्केट प्राइस में निफा-, निकालना बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो जाता है। मार्केट प्राइस पे हम उसे नहीं निकाल सकते हैं। जो भी एजुकेशन की सर्विसेज हमें गवर्नमेंट प्रोवाइड कर रही है वो हम डिफ़िकल्ट है कि हम उसका जो मार्केट प्राइस है वो निकालें। हम उसका मार्केट प्राइस नहीं निकाल सकते हैं क्योंकि हमें रियल वैल्यू पता नहीं है, क्योंकि हमें as the real prices of these services is not known, क्योंकि हमें ये सारी की सारी सर्विसेज की जो मार्केट प्राइस है वो पता नहीं है। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की हमें पता नहीं है, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की हमें पता नहीं है, डिफेंस की हमें पता नहीं है, डिफेंस के अंदर आर्मी, नेवी, एयरफोर्स सब आता है। ये जो सर्विसेज हमें गवर्नमेंट प्रोवाइड करती है इसकी मार्केट प्राइस आप निकाल सकते हैं क्या? नहीं, हम नहीं निकाल सकते क्योंकि हमें इसे रियल वैल्यू पता ही नहीं है। अब जब हमें इसकी रियल वैल्यू पता नहीं है तो हम मार्केट प्राइस पर कैसे निकालेंगे, ये सारा का सारा कैलकुलेशन कैसे करेंगे? तो ये जो है वो डिफ़िकल्ट है National Income, अ, के अंदर काउंट करना। Therefore it is difficult to calculate national, national income. Next जो लास्ट पॉइंट है वो है चेंजिंग प्राइस लेवल, ठीक है, चेंजिंग प्राइस लेवल ये लास्ट, लास्ट का लास्ट पॉइंट है और ये इम्पॉर्टेंट भी है। लास्ट पॉइंट है चेंजिंग प्राइस लेवल। डिफ़िकल्ट होता है कैलकुलेट करना National Income को, क्योंकि यहाँ पर जो है प्राइस लेवल हमेशा चेंज होते रहते हैं, फ्लक्चुएट होते रहते हैं, इंक्रीज होते रहते हैं, डिक्रीज होते रहते हैं। तो ये एक स्टेबल नहीं होते। प्राइस लेवल क्या होते हैं, फ्लक्चुएट होते हैं, यानी कि चेंज होते हैं, कभी इंक्रीज होते हैं कभी डिक्रीज होते हैं। तो यहाँ पर एग्जाम्पल बताया है आपको कि प्राइस लेवल क्या हो रहा है, राइज हो रहा है, तो आपको National Income में इंक्रीज दिखाएगा, लेकिन प्रोडक्शन जो है वो कम होगा, डिक्रीज हो जाएगा। और एक और एग्जाम्पल है यहाँ पर प्राइस लेवल फॉल्स होगा, प्राइस लेवल कैसा हो जाएगा, कम हो जाएगा और National Income क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा, ठीक है। जैसे ही प्राइस लेवल में आपने यहाँ पर गिरावट देखेंगे, मतलब फॉल्स हो जाएगा, तो National Income भी क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा, लेकिन प्रोडक्शन जो है वो बढ़ जाएगा। तो अब मैं आपको न्यूमेरिकल एग्जांपल यहाँ पर लिखकर बताती हूँ तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। ये देखो, ये है प्राइस लेवल, ठीक है, पीएल मतलब प्राइस लेवल, और यहाँ पर है प्रोडक्शन और यहाँ पर है हमारा National Income में इंक्रीज और डिक्रीज आया। तो फर्स्ट यहाँ पर देखो प्राइस लेवल क्या था, प्राइस लेवल था सिक्स और यहाँ पर प्रोडक्शन कितना हुआ, सेवन यूनिट्स का प्रोडक्शन हुआ, तो सिक्स सेवन था फोर्टी टू, ठीक है। तो ये मैं एग्जाम्पल से बता रही हूँ एकदम नॉर्मल, क्योंकि आपको समझ में आना चाहिए। तो जब प्रोडक्शन यहाँ पर इन सेवन था तो क्या हुआ, National Income यहाँ पर फोर्टी टू। तो ये जो न्यूमेरिकल एग्जांपल है इसमें आप देख सकते हैं कि जब प्राइस लेवल कितना है सिक्स है और प्रोडक्शन यहाँ पर कितना है सेवन यूनिट्स है, लेकिन यहाँ पर डिक्रीज दिखा रहा है National Income के अंदर। लेकिन अब जब आप देखेंगे कि प्राइस इंक्रीज हो गया है, टेन हो गया है, लेकिन प्रोडक्शन कितना है, प्रोडक्शन डिक्रीज है, लेकिन फिर भी आप देखोगे कि National Income आपको यहाँ पर इंक्रीज ही दिखाई देगी, ठीक है। देखो प्राइस लेवल बढ़ा है और यहाँ पर National Income आपको इंक्रीज दिखाई दे रही है, ठीक है। याद रखो यहाँ पे प्राइस लेवल कितना है, टेन है और यहाँ पर National Income आपको ज़्यादा दिखाई दे रही है, लेकिन प्रोडक्शन की तरफ भी तो देखो प्रोडक्शन यहाँ पर डिक्रीज हो गया है। प्रोडक्शन क्या हो गया है, डिक्रीज हो गया है। प्रोडक्शन क्या हो गया है, डिक्रीज हो गया है। लेकिन अगर आप देखोगे कि प्राइस लेवल जब सिक्स है, प्राइस लेवल कम है, लेकिन प्रोडक्शन कितना है, देखो प्रोडक्शन कितना ज़्यादा है, प्रोडक्शन सेवन है, लेकिन प्राइस लेवल कम है इसकी वजह से, जस्ट बिकॉज ये प्राइस लेवल सिक्स है इसलिए आप देखोगे कि यहाँ पर कम है National Income. National Income आपको डिक्रीज दिखाई दे रही है क्योंकि प्राइस लेवल कम है, प्राइस लेवल की वजह से जो है National Income आपको कम दिखाई दे रही है। तो लेकिन प्रोडक्शन देखो सेवन यूनिट्स ज़्यादा है ना, प्रोडक्शन में मैंने देखो आपको बताया है प्रोडक्शन यहाँ पर ज़्यादा है, लेकिन फिर भी जस्ट बिकॉज यहाँ पर प्राइस लेवल कम है इसके लिए आपको National Income कम दिखाई दे रही है। और यही सेम एग्जाम्पल यहाँ पर दिखाई दे रहा है आपको लिखा हुआ, when the price level rises the National Income may show an increase even though the production may decrease. When the price level falls, the national income may show a decrease even though there may be an increase in production. कि अगर जब प्राइस लेवल कम हो जाएगा तो National Income डिक्रीज हो जाएगी, लेकिन फिर भी प्रोडक्शन जो है वो बढ़ा हुआ ही रहता है। सिर्फ और सिर्फ प्राइस लेवल फ्लक्चुएट हो रहा है। मैंने यहाँ पे आपको बताया ना, प्राइस लेवल फ्लक्चुएट होने की वजह से जो है डिफिकल्टी आती है कैलकुलेशन करने National Income की। किसमें डिफिकल्टी आती है? जब हम National Income काउंट करते हैं तो उसमें डिफिकल्टी आती है क्योंकि जब प्राइस लेवल चेंज होता रहता है, प्राइस लेवल एक जैसा नहीं रहता है, प्राइस लेवल हमेशा चेंज होता है, फ्लक्चुएट होता रहता है, इंक्रीज होता है, डिक्रीज होता है, तो इसकी वजह से ही यहाँ पर कैलकुलेशन में डिफिकल्टी आती है।
तो यहाँ पर हमारा कॉन्सेप्चुअल और प्रैक्टिकल डिफिकल्टीज एंड होता है और नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं और बात करेंगे स्टैटिस्टिकल और प्रैक्टिकल डिफिकल्टीज की। तब तक के लिए आप पढ़ते लिए thank you so much for watching और अगर वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करना, शेयर करना अपने फ्रेंड्स।